C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है संस्कृत कहानियों की श्रिंखला वाताइनम वाताइनम मी आज सुनते हैं ये कारेक्रम तन्तु वायह कवी है पुराने समय की बात है मद्ध्य भारत में धारा नाम की एक नगरी थी उस नगरी के राजा महाराज भोज होते थे महाराज भोज के दर्बार में हमेशा विद्वानों पंडितों का दर्बार लगा करता था महाराज भोज को कविता करना बहुत अच्छा लगता था वो कविता सुनकर अत्यंद प्रसंद हुआ करते थे एक एक शब्द पर लक्ष लक्ष रुपए दिया करते थे एक दिन उनके दर्बार में द्वार पाल आकर भोला जयतू जयतू देव त्राविड देशी यह लक्षमी धर नामा कशित विद्वान देवस्य दर्ष नार्थम द्वार देशे वर्थते अई द्वार पाल सादरम प्रवेश आयो यह था आदिशती देव इस तरह आदेश प्राप्त कर द्वार पाल बाहर जाता है और लक्षमी धर को साथ में लाकर महाराज के सम्मुख उपस्थित करता है तब लक्षमी धर बोला राजन अभिवादये हम दिनकर दीप्तिरिव भवतह कीर्ति ही सर्वत्र प्रसरतु विभवाह सौख्यानी चवर्धन्तां विद्ध्यासू भवतो नुरागह सततमेधतां अनुग्रही तोस्मी भगवन कुतस्ते आगमनम राजन सजलम सरह वीक्ष्य दूरतो पी पक्षण स्वयमे वायांती भवतह विद्ध्यानु रागम दान शीलिताम च आकर्ण्य समागतोस्मी भवतह राज्ये निवसितु मिच्छामी अनुग्रही तोस्मी ममैतत सवभाग्यम यद भवाद्रिशह विद्ध्वान कभी ममपंडित परिशदं विभूशयेत मंत्रिन नगरपालं आदिशतु यद सराज्ये विदुशे लख्मी धराय निवास व्यवस्थाम कुरियात यथा आज्या पयति देव एवं विधेयं यत नगरे निवसंतं अल्पग्यम जनं निश्वारिय तस्यवग्रहे एशपंडित वरह वाशईत व्यव्याः यथा अदिशति देव वो नगरपाल तुम भूयो भी नगरम गच्छ यह नागरी कहा कव्यम कर तुम नजानाती तम नगरात बहिस्कृत्य तस्यवग्रहे पंडितम निवास है यथा आज्या पयति राजन राजा से आदेश प्राप्त कर नगरपाल राजसभा से बाहर निकल जाता है और नगर में गहुमते गहुमते एक जुलाहे के पास पहुच कर बोला बो किम करो सी तुम अहम तंतून वयामे आम तस्मादेव अपठितोसी महाशय तंतू आयोहम ममज्यानम्तू अल्पमेव ये शह अल्पविद्योस्ती अतह काब्यरचनाम न जानियाद ये नमेव राज्या समक्षयम उपस्थाप इस्यामी तरिही मयासह राजभवनम आगच्च महाशय कथाय को में दोशह राजसभायाम ग्यानसियसी अस्तो गच्चा वह जुलाहे को लेकर नगरपाल राजसभा में पहुचा और राजा से बोला विजयताम देवह किम वृत्तम अयम तंतु वायह अल्प विद्ध्योस्ति भो कथय कस्त्वम महाराज तंतु वायोहम किन तेकारियम किम कव्यम करतुम जानासि महाराज तंतु वायनम ममकारियम तेनेव जीविकाम निर्वहामी कथंवा महा कवितुल्यम काव्यम रचयेयम तरही राजकोशाद धनम ग्रहीत्वा अन्यत्रगत्वा निवसो ममराज्ये अकवीनाम अविद्यानांच स्थानम नास्थि वो, किम करो सीत्वम? महाराज, काव्यम करोमी नहीं चारूतरम करोमी यतनाद करोमी यदी चारूतरम करोमी सुन्दरम, तंतु वायो सस्वरम गायतु यथा अज्यापयति महाराज काव्यम करोमी नहीं चारूतरम करोमी यतनाद करोमी यदी चारूतरम करोमी भूपाल मौलि मनि मंडित पाग पीठ हे साह सांक कवयामी वयामी यामी हे साह सांक कवयामी वयामी यामी महदास्चरियम साधू कीद्रशी ललिता पदयो जना कवयामी वयामी याम सुन्दरम अति सुन्दरम धन्योसित्वम धन्यस्चाहम यत भवाद्रिशहतंतु वायोपि ममराज्य निवसती आपने सुना कि खोजने पर भी महाराज भोज के राज्य में एक भी अनपढ़ अज्यानी नहीं मिला एक जुलाहा मिला जो कपड़ा बुनने का काम करता था वो भी महान कवय था तन्तु वायह कविह अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम विशे संयोजन प्रफेसर क्रिष्णी चंदरत्रिपाथी और डॉक्टर रंजीत बिहरा भाषा शिक्षविभाग N.C.E.R.D. कलाकार प्रफेसर क्रिष्णी चंदरत्रिपाथी डॉक्टर रंजीत बिहरा डॉक्टर बल्देवानन्द सागर डॉक्टर श्रेयांश द्विवेदी धनश्री और गिरिश ध्वनियंकन, बटिलेंग लिंग्डो और शानु मुक्सीम, निर्माण सहयोग, विम्लेश चौधरी और गीतिका उन्याल, निर्माण, निर्देशन और ध्वनिसंपादन, वंदना अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती, C.I.E.T. and C.E.R.T.